vivek oberoi ने जब बॉलीवुड में एंट्री की थी तो उन्हें लंबे रेस का घोड़ा माना जा रहा था। विवेक ने अपने करियर में एक से बढ़कर एक किरदार निभाए, यहाँ तक कि उनकी फैन फॉलोइंग भी अच्छी थी, लेकिन कुछ गलतियों ने उनके करियर को तबाह करके रख दिया। जी हाँ, आपको बता दें कि दो हज़ार दो में फिल्म कंपनी से डेब्यू किया था vivek oberoi ने और विवेक एक अच्छे कलाकार होते हुए फिल्म इंडस्ट्री में ज़्यादा कमा नहीं पाए। कई लोग इसके पीछे की वजह aishwarya rai से अफेयर और सलमान खान से दुश्मनी होना मानते हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि aishwarya rai भले ही अब अभिषेक बच्चन की हो गई हों, लेकिन कई साल पहले वे खान या ओबरॉय होने तक की स्थिति में पहुंच गई थी, लेकिन ऐसा ना हो सका। aishwarya rai और सलमान खान की अफेयर कोई नई नहीं है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सलमान से तंग आकर ऐश्वर्या ने विवेक का हाथ थाम लिया था। फिर ऐसा क्या हुआ, ऐश ने फिर vivek oberoi को भी छोड़ दिया। ऐश्वर्या सलमान खान के साथ रिलेशनशिप में होने से पहले मॉडल राजीव मूलचंदानी की गर्लफ्रेंड थी। दोनों मॉडलिंग के दिनों में करीब आए थे और तब ऐश्वर्या भी इतनी चर्चित नहीं थी। हालांकि ये रिश्ता कुछ साल तक चला और ऐश ने राजीव को छोड़ दिया। हम दिल दे चुके सनम के सेट पर ऐश और सलमान की मुलाकात हुई और वहीं इनका प्यार परवान चढ़ा। उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार एक से लेकर इन दोनों ने एक दूसरे को डेट किया, लेकिन सलमान की उस एक बात ने सब कुछ बर्बाद कर डाला। ऐश ने इस रिश्ते को खत्म करना ही बेहतर समझा, लेकिन इतनी आसानी से रिश्ता खत्म हो जाता तो क्या होता। जी हाँ, आपको बता दें कि ऐश से अलग हो चुके सलमान अपने गुस्से पर काबू नहीं कर पाते थे। जी हाँ, ऐश फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त होती थी और सलमान वहां पहुंचकर हंगामा मचा देते थे। इसी वजह से ऐश का बहुत नुकसान भी होता था। जैसे तैसे ऐश सलमान से दूर हो पाई तो उनकी जिंदगी में एंट्री हुई vivek oberoi की। सलमान से परेशान हो चुकी ऐश को विवेक का साथ अच्छा लगता था। दोनों ने फिल्म में क्या हो गया ना में साथ काम करते वक्त एक दूसरे के लिए प्यार महसूस किया। यहाँ तक कि ऐश के तीसवें जन्मदिन पर विवेक ने उन्हें तीस गिफ्ट भी दिए थे। जी हाँ, हालांकि ऐश ने खुलकर कभी नहीं कहा कि वे विवेक के साथ रिश्ते में हैं, लेकिन वे हर फंक्शन में उनके साथ जाती थी, जिससे साफ था कि दोनों के बीच कुछ चल रहा था। ऐसे में विवेक ने उस एक कदम से सब कुछ बदल डाला। जी हाँ, विवेक चाहते थे कि बुरे वक्त से गुजर रही ऐश के लिए वे हमेशा हाजिर रहें, लेकिन हुआ उसके ठीक उल्टा। जी हाँ, विवेक ने एक होटल के कमरे में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और खुलासा किया कि उन्हें सलमान की तरफ से जान से मारने की धमकी भरे फोन आ रहे हैं। इस कॉन्फ्रेंस ने किसी का भला करने के बजाय विवेक का सब कुछ छीन लिया।
जी हाँ, किस्मत देखिए कि जिसके लिए विवेक ने इतना बड़ा कदम उठाया उसने भी उनका साथ छोड़ दिया। ऐश ने बाद में साफ कर दिया कि इन सब से उनका कोई लेना देना नहीं है, उनसे दूरी बना ली उन्होंने। और ऐश ने साथ साथ विवेक के हाथों में फिल्मों के ऑफर भी छीन लिए गए। विवेक ने अगर वो गलती ना की होती तो शायद ऐश आज उनकी होती और उनका करियर भी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा होता। दो बार प्यार में शर्मिंदगी झेल चुकी ऐश को तब चैन मिला जब उन्होंने अभिषेक बच्चन से शादी की। क्या कहना है आपको इस पर कमेंट बॉक्स में बताइए। जुड़े रहिए हमारे साथ। next nine life से सुरभि की रिपोर्ट।